तो ये है वो सर तो सर आपका क्या नाम है हाई एवरिमन माई डियर ओल फ्रेंड्स है लो गुड मॉनिंग आइस बेलकम बेक टू माई न्यू गुलोग और आज हो चुकिए बारेस सेप्टमबर टाइम उचका है नौबज के चालीस मिनट और जैसे कि आप लोगों को पता है रात को मैं आ गया तर देहरा दून तो रात को ना मलब सी एन जी की चक्कर में आप समझेलों पूरी रात हो गया जगना पड़ा नीद पूरी हुई नहीं है बस अभी मैं उठाओ हूँ अपनी गाड़ी से और अभी हम निकलते हैं फ्रेस होने के लिए अपना नास्ता पान तो ऐसा ही निकलना अभी फिलाल देहरा दून से काम है नहीं तो कल का सीन कुछ ऐसा हुआ जैसे आपको पता मैं आ गया था उस ताइम मलब खाली आया था गरीब 33-35 किलोमेटर के राउंड था देड़ गंटे में मैं आ गया था अपना सस्त जारा रोल सी एन जी पंप सी ए एक अंकल थे मलब चाचा जी हैं बरावर में जानने वाले ही हैं तो उन्होंने मुझे आके जगा दिया फिर तीन बज़े मैं जग्या आप समझ लोगी जब एक बज़े सो या था और तीन बज़े जग्या तो क्या ही नील पूरी होई होगी तो अभी उठाओ नोबज के 40 म आए है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए वीडियो को शेयर कीजिए दोस्तों के साथ लाइक करिए कमेंट करिए तो आज का व्लोग जो हमारा स्टार्ट होता है सस्तारा रोड देहरा दूनते तो चलिए स्टार्ट करते हैं और निकलते हैं तो गाइस ग्यारे बज़ के 50 मिनट का टाइम हो चुका है और अभी तक हमारे पास कोई भी बुकिंग नहीं आई है मैं देहरा दून में यह भी खड़ा हूँ और जैसे सस्तारा रोड पर में जिस जगह पर खड़ा था वहां से मैं आ गया थोड़ा सा नीचे क्यूंकि चाई तो मैंने वहां पर पी ली थी जिस जगह पर हम लोग गाड़ी लगाते ना उसी के सामने एक दुकान है तो वहां पर चाई वगर अपनी हो गई फिर उसके रहता है अपना ड्राइवरों का ज़्यादा तर बाहर रुकते हैं तो पैटल पंप से एंजी पंप यही सारा कुछ अलोग जितने भी आप समझे लोग पब्लिक सुदा होती ना उनहीं में हम लोगों को अपना गुजारा करना पड़ता है ठीक है सोना तो गाड़ी में है ना दोना अपना कहीं बाहर कर लिया तो ऐसा ही है अभी देखते हैं कि पूरा दिन कैसा जाने वाला है मलब कल रात से तो यहीं पड़े हैं तो उमीद लगाए बैठे हैं बस कुछ नहीं कह सकते तो अभी फिलाल अपना यहां से हो गए रेड़ी अभी थोड़ी दिर में पड़ता है एक पैटॉल पंप आपको दीख नहीं रहोगा तो देखो यह लेफ्ट साइड में काफी एंस्यार की गाड़ियां कड़ी है मतलब काम है ही नहीं मिलकुल आप समझ लो यहीं पर जादा तर देहरादून में मतलब लोकेशन जो है ना दिल्ली एंस्यार की जितन उपर ठीक और एक पड़ जाता है सस्त्रावर तो बिल्ली कर दिल्ली है इन्स्यार क्यों कि सारे भाई यहीं पर आते हैं और अपना यहीं का लगाके रेश्ट कर लेते हैं तो काफी टाइम हो गया मुझे भी अपना मैं यहीं हमेसा रुपता हूँ जादत तल जो है ना तो अब ये हमारी जगे पे किसी भाई ने गाड़ी लगा ली है चलो कोई नहीं उसके बराबर में हम लगा लेंगे चलो जी कोई बात नहीं लगा ली भाई ने तो पर हम लगाएंगे भाई पे हमारी जो लोकेशन है अब लोकेशन है यार के डूटी कब तक क्या आती है कैसा जो भी रहेगा बताएंगे टाइम हो चुका है एक बज़ के चालीस मिनट और अभी तक हमें कोई भी डूटी नहीं मिल ली है और अभी हम यही अपना सस्तार अरोट देरादून में खड़े हुए है तो अभी हम जा रहे हैं खाना खाने के लिए और एक भाई आज हमें मिले है जिनसे अभी मैं मिलवाता हूँ और जानते हैं कि वो कैसे डूटी लाएते और मनलब कितने की लाएते कैसा क्या सारा कुछ अभी मैं उनसे मिलवाता हूँ और वो एक यूनियन के कह सकते हैं जो लीडर हैं जो भी हैं सारा कुछ मैं भी बात करवाता हूँ ताइम हो चुका है पांच बज़ के 27 मिनट और जैसे कि मैंने आप लोगों को बोला था उस टाइम एक बज़ के मेरे क्याल से 30 मिनट के राउंड हो रहा था जब मैंने आपको बताया था कि एक सर हैं जिनको मैं मिलवाना चाहरा हूँ और वो मनलब सुबह से हम दौनों लोग उनी के साथ हैं एक दूसरे के साथ बैठे हैं सुबह मैं उनकी गाड़ी में था फिर उनके पास एक बुकिंग आ गई थी बट वो बुकिंग थोड़ी डिले हो गई मतलब जो मैडम है उनको आज की जगह कल जाना है तो फिर वो वापस आ गए और फिर उसके बाद हम दौनों लोग दुफैर में खाना खाने गए उसके क्हाड़ के बाद में बार के बिखिस हैं सब्सक्राइब का इस से बुद्रियो के साथ मिल वाचे थे तो यह हैँ वो सर तो सड़का क्या नाम है आपको कितना टाइम हो गया गाड़ी चलाते हुए गाड़ी चलाते हुए बाइस साल मतलब काफी ज्यादा टाइम हो गया है मुझे तब ही मेरे गयाल जब चार-पांच साल हुए है तो सर मुझसे एज में भी काफी बड़े है और वैसे भी तजुर्वे में भी काफी टाइम हो गया उनको तो सर यहां पर आप जो आए थे तो कैसे लाए थे वल्लब डारेक्ट थी ओला उबर के थुरू थी कैसे थी अब जो बुकिंग आती है वो लोग शेर करते हैं वाटसएप ग्रूप में वहां वो प्राइस डाल देते हैं और जिस गाड़ी वाले को वो प्राइस सूटेबल करता है और उसकी नियरिस्ट होता है पीकप पॉइंट के तो वो उसको एकसेप्ट कर लेता है और बुकिंग ल अब आप जो लाएते हो वो बाटसएप ग्रूप से लाएते होगी है और बाटसएप ग्रूप के अलावा और बी किसी से आप चलते हैं हां मेरे अपने भी क्लाइंट हैं बाइस साल हो गए मतलब जैसे मुझे तो करीब 4-5 साल वाइन तो मतलब आप लोग देखते ही होंग हैं तो उससे साफ से आप लोग आइडिया लगा सकते हो तो मलब सुवह से मैं सर के साथ हूं काफी मजा आ रहा है काफी इंट्रेस्टिंग है सर मलब एक फ्रेंक्ली विवार है उनका काफी बड़ी आ तो अभी देखते हैं आगे कितना वेट और करना पड़ेगा अभी कुछ आइडिया नहीं है कि कितना टाइम ओल लगेगा क्योंकि अभी तक कोई बुकिंग नहीं आई है कल रात को मैं आ गया था करीब नौ बज़े जैसे आपने देखा था कि मैं मनलब दहरादून जिस जग इस वीडियो में बने रहे हैं हमारी इस वीडियो के साथ और सरह हमारे साथ रहें गे तो मिल वाएंगे आगे अगर सब्सक्क्राजों कुछ भी अपडेट मिलता है तो और अगर निकलो जाते तो जैसा रहेगा सारा कुछ बताएंगे इसी będzie कर तो चलिए अभी के यह रोकत तो अभी जो मेटो से मैंने मंगाया है खाना एक मंगाया था रोल एक बर्गर सोबसह अभी खा पीके सोते हैं और दिनये कमी तोई है पूरा दिन वेट किया जैसे आपको पता है घुछाल डीक कर नहीं दो अपर है लेकिन मैं कहीं गया नहीं जाने की इच्छा नहीं थी और पस यही राज का दिना जैसे आप लोगों ने देखा अभी जो है ना देहरादून से काम बिलकुल ही नहीं निकल ला है कुछ भी तो दिल्ली की इतनी गाड़ियां आ रखी है आप समझ लो कि बैसे आपने देखा हो हम यही तो उम्मीद लगाही थी कि काम निकल ला है लेकिन काम नहीं निकल ला है क्योंकि आप समझ लो कि कल रात से मैं पड़ा हूँ काम निकल ला होता तो यहां रुकने की जरुवती क्या थी तो बस यही राफ लाल तो हमारा कल रात से पड़े हैं टैक से सारा कटवा के अब देखते हैं कल की उम्मीद लगा के बैठे हैं उम्मीद करते हैं कि कल booking हमें मिल जाएगी आज का विलोग जो हमारा है यही पर समाप्त होता है उम्मीद करते हैं आज का विलोग आप लोगों को पसंद आया होगा और अगर थोड़ा सा भी पसंद आया है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें कमेंट करें आगर आप लोग हमारे चैनल पर फर्स्ट आम आये तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और चलिए इसी के साथ यही कहेंगे जैहिंद बंदे मात्रम और गुड नाइट सी यू टाटा प्लीज चैनल को सब्सक्राइब